जय हिंद। इस वीडियो में बात करेंगे Evexia lifecare कंपनी के बारे में। इस कंपनी से रिलेटेड एक शानदार अपडेट निकलकर सामने आ रहा है। अगर कंपनी उस प्रोजेक्ट को पूरा कर लेती है तब इसके शेयर प्राइस में काफ़ी शानदार तेजी आने की पूरी संभावना है। तो चलिए हम लोग जल्दी से जान लेते हैं उस अपडेट के बारे में और भी तमाम चीज़ें जानेंगे इस कंपनी के बारे में। आइए शुरू करते हैं। हम लोग जानते हैं दोस्तों कि Evexia lifecare जो कंपनी है, इसका जो पुराना नाम था केबिट टेक्नोलॉजी था, लेकिन बाद में नाम चेंज हो गया और उसका नाम पड़ गया Evexia lifecare कंपनी, क्योंकि ये कंपनी टेक्नोलॉजी से संबंधित नहीं है। आपको पता है कि कंपनी trading का बिजनेस करती है और ये बेसिकली कमोडिटी trading करती है, जिसमें आप देखेंगे तो खासकर ये केमिकल और एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट में trading करती है। इस कंपनी का मार्केट कैप एक सौ अठारह करोड़ रुपया, पेनी स्टॉक है लेकिन उसमें थोड़ा ठीक ठाक है। शेयर प्राइस देखेंगे तो आज के दिन का इसका जो प्राइस क्लोजिंग हुआ वो एक रुपया बानवे पैसा पर हुआ, हल्का गिरावट के साथ। हल, हल्का गिरावट नहीं कहेंगे इसको, देखिए चार पॉइंट चार आठ परसेंट की गिरावट के साथ इसने आज अपना क्लोजिंग दिया है। हालांकि जब मार्केट ओपन हुआ था तब इस कंपनी का शेयर प्राइस दो रुपया नौ पैसा पर ओपन हुआ था, लेकिन जब मार्केट क्लोज हुआ उस समय तक कितना गिरावट के साथ इस प्राइस पर इसने अपना क्लोजिंग दिया है। और आप देखेंगे तो पिछले एक साल से इस स्टॉक में हैवी गिरावट देखने को मिल रहा है। पिछले साल जनवरी 2021 में इसने अपना हाई बनाया था और अगर उसके बाद से आप देखेंगे तो इस स्टॉक में कंटिन्यूअस गिरावट हो रहा है। इसके पीछे जो असली वजह यह है कि इस कंपनी को पिछले साल भर से क्वार्टरली जो रिजल्ट आते हैं उसमें प्रॉफिट हो ही नहीं रहा है, लगातार लॉस पर लॉस कंपनी को हो रहा है और इस बार तो लॉस इसका निगेटिव में आ गया है। इसके बारे में हम लोग डिटेल में आगे बात करेंगे। फिलहाल हम जल्दी से चलते हैं उस अपडेट के बारे में। वो झुमा देने वाली अपडेट क्या है जिसे सुनकर अगर आप इस कंपनी के इन्वेस्टर्स हैं तो आपको खुशी मिलेगी। समझिए, अच्छा अपडेट है। अपडेट यह है कि कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने जा रही है। देखिए, कोई भी कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड क्यों करती है? मान लीजिए कोई कंपनी बिस्कुट बनाने वाली कंपनी है, सिर्फ बिस्कुट बनाती है, लेकिन अब वो चाहती है कि वो चॉकलेट भी बनाए, तो वो क्या करेगी, या तो खुद चॉकलेट बनाने वाली फैक्ट्री खोल लेगी या किसी दूसरे चॉकलेट बनाने वाली कंपनी के साथ कोलाबोरेशन कर लेगी, उसके शेयर के साथ कुछ शेयर खरीद कर उसके साथ पार्टनरशिप कर लेगी। तो ये जो Evexia lifecare कंपनी है, सेकंड वाला ऑप्शन चुनी है। इसने क्या किया है कि एक कंपनी है Him Sol energy system private limited, इसका 50% शेयर एक्वायर करने जा रही है और 50% शेयर एक्वायर करके Evexia lifecare company Him Sol energy system का पार्टनर बन जाएगी। अब देखिए, हिमसोल एनर्जी सिस्टम लिमिटेड जो कंपनी है ये बेसिकली रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में काम करता है। हम लोग जानते हैं कि रिन्यूएबल एनर्जी आने वाले समय के लिए और वर्तमान समय के लिए तो ज़रूरी है भी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रिन्यूएबल एनर्जी का जब हम बात करते हैं तो इसका मतलब होता है जो विंड टर्बाइन या सोलर सिस्टम से बिजली पैदा की जाती है उसकी बात कर रहे हैं। और इस सेक्टर में आप देखेंगे तो आज के समय में सुजलॉन एनर्जी, ओरिएंट ग्रीन, ऊर्जा ग्लोबल तमाम कंपनियां पहले से लगी हुई हैं और खासकर गवर्नमेंट रिन्यूएबल एनर्जी पर काफ़ी फोकस कर रही है। आने वाले समय का ये काफ़ी ज़रूरी चीज़ है रिन्यूएबल एनर्जी। गवर्नमेंट का एम है कि 2030 तक वर्तमान में भारत में जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है उनमें से ज़्यादातर इलेक्ट्रिसिटी रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू प्राप्त किया जाए, क्योंकि आज के समय में जो हाइड्रोथर्मल पावर प्लांट से बिजली पैदा की जाती है, यानी कोयले से जो बिजली बनाई जाती है, उससे कार्बन डाइऑक्साइड प्रदूषित निकलता है और हमारा वातावरण प्रदूषित होता है। जबकि रिन्यूएबल एनर्जी से जो बिजली पैदा की जाती है, जैसे विंड टर्बाइन से या सोलर सिस्टम से, उससे वातावरण प्रदूषित नहीं होता है, इसलिए ज़रूरी है। अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फंडामेंटल पर। तो देखिए क्वार्टर फोर का जो रिजल्ट आया है अभी हाल ही में, उसमें कंपनी का रेवेन्यू बढ़ते हुए दिखेगा। पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर थ्री में इसका रेवेन्यू था बारह करोड़ चौंतीस लाख, जो क्वार्टर फोर में बढ़कर उन्नीस करोड़ तैंतालीस लाख का हुआ है। लेकिन इसके बावजूद कंपनी का प्रॉफिट नहीं बढ़ा है, क्योंकि कंपनी के खर्चे काफ़ी अधिक हैं और ये जरूरी नहीं कि रेवेन्यू बढ़ रहा हो तो प्रॉफिट बढ़े। और ये प्रॉफिट पिछले कई क्वार्टर से कम होते जा रहा है। इस बार देखिए पिछले क्वार्टर में यानी क्वार्टर थ्री में चौंतीस लाख का इसका प्रॉफिट था, जो क्वार्टर फोर में कम होकर निगेटिव में आ गया, यानी कि इस बार इसको लॉस हुआ है, प्रॉफिट बिल्कुल नहीं हुआ है। उन्नीस लाख रुपए का कंपनी को लॉस हुआ है। और जब लॉस हुआ है तो अर्निंग पर शेयर भी, हालांकि अर्निंग पर शेयर तो पहले भी सिर्फ पैसे में था, लेकिन एक पैसा था, था उम्मीद था कि था, अभी तो यह भी खत्म हो गया, यह भी निगेटिव में आ गया है। जबकि अर्निंग पर शेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है किसी कंपनी के लिए, यहाँ वो भी निगेटिव में है। और यहाँ आप देख रहे हैं जब कंपनी का प्रॉफिट कंटिन्यूअस कम हो रहा है तो अब डर इस बात का है कि कंपनी का कर्जा बढ़ेगा, क्योंकि कंपनी को तो प्रॉफिट नहीं हो रहा है, लेकिन कंपनी चलाना है तो पैसों की तो ज़रूरत पड़ेगी, कंपनी या लोन लेगी, और जब यह कंपनी लोन लेगी तो इसके ऊपर कर्ज का दबाव बढ़ेगा। अभी वैसे भी देखेंगे वर्तमान में साढ़े पाँच करोड़ के आसपास इसके ऊपर कर्ज है, हालांकि कर्जा ज़्यादा नहीं है, लेकिन चूंकि प्रॉफिट अगर नहीं बढ़ा तो कंपनी के ऊपर कर्जा बढ़ेगा। और वर्तमान में देखें तो इसके पास अठारह करोड़ बयालीस लाख का रिजर्व है, ये एक अच्छी बात है, लेकिन अच्छी बात तब होती ज़्यादा जब कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ता। तो अगर ओवरऑल बात करें इस स्टॉक में हमें करना क्या है, तो अगर कोई नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिलहाल इसमें इन्वेस्टमेंट करने से बचिए, और अगर किसी का पहले से इसमें इन्वेस्टमेंट है तो बेशक बने रहिए। लॉस में अगर है तो लॉस में बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है। कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने जा रही है, इसमें इंप्रूवमेंट होने जा रहा है, जल्द कुछ अच्छा खबर निकल कर सामने आ सकता है, इसलिए आप इसमें समय दीजिए, आने वाले समय में आपको मुनाफा होने के चांसेज हैं। तो उम्मीद करता हूँ अपडेट आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।